Hello everyone, I am Rukmani Sharma and in today's video I am going to teach you the chapter Inside Our Earth. सबको आश्चर्य होता है कि ये हमारी इतनी बड़ी अर्थ है, इसके अंदर क्या है, क्या-क्या चेंजेस होते हैं, क्यों अर्थक्वेक आते हैं, कहीं पे वोल्केनो हैं, कहीं रॉक्स हैं। तो थोड़ी सी इसकी जानकारी आपको आज इस लेसन में मिलने वाली है। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये, जो आपकी बहुत सारी क्वेरीज को शांत करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं चैप्टर Inside Our Earth. ऊपर से तो अर्थ सबको दिखती है, अंदर क्या है, तो चलिए शुरू करते हैं। अब the earth our homeland is a dynamic planet. Dynamic का मतलब होता है एक्टिव। हमारी जो अर्थ है वो बहुत एक्टिव है। It is constantly undergoing changes inside and outside, क्योंकि इसमें अंदर बाहर दोनों जगह चेंजेस हो रहे हैं लगातार। आप जानते हो ना, अर्थक्वेक आ जाता है और अचानक से अर्थ हिलने लगती है, वोल्केनो फट जाते हैं, अंदर से इतना गर्म लावा निकलने लगता है। तो ये अंदर चेंजेस होते हैं, उसकी वजह से सब होता है। तो चलिए हम पहले पढ़ते हैं interior of the earth, earth के अंदर क्या होता है। जैसे अनियन आपने देखी है, उसमें बहुत सारी लेयर होती है, एक के अंदर एक, एक के अंदर एक, ऐसे ही हमारी अर्थ के अंदर भी लेयर है। The upper most layer over the earth surface is called the crust. जो सबसे ऊपर की लेयर है वो क्रस्ट कहलाती है। It is the thinnest, ये सबसे पतली होती है। और ये जहाँ पर कॉन्टिनेंट्स हैं यानी कि लैंड है, वहाँ 35 किलोमीटर है इसकी थिकनेस, और ओशन फ्लोर में ये केवल 5 किलोमीटर की ही है। अब आप देख रहे हैं ना, ये जो ऊपर का जितना भी ये ऊपर का सरफेस है जिस पे ये रॉक्स होती हैं, चट्टानें होती हैं, ये सब अर्थ क्रस्ट है, ये फर्स्ट लेयर है। The main mineral constituents of the continental masses are silica and alumina. ये ध्यान में रखिए कि जहाँ पर क्रस्ट है वहाँ पर, जहाँ कॉन्टिनेंट्स है वहाँ पर सिलिका सबसे ज़्यादा है और एल्यूमिना, इसीलिए इसे सियाल बोलते हैं। सिलिका का सी और एल्यूमिना का एल। और जो ओशनिक क्रस्ट है यानी कि जो ओशन के अंदर है वहाँ पर सिलिका और मैग्नीशियम है, इसीलिए इसे सीमा बोलते हैं। सिलिका का सी और मैग्नीशियम का मा। ये चीज़ आपको याद रखनी है। ये पिक्चर बनी हुई है अर्थ की।
यहाँ पर आप इसमें देख रहे हैं जो ऊपर का पार्ट है ये आपका क्या कहलाता है, ये क्रस्ट कहलाता है, ये हार्ड होता है। अब यहाँ पर देखिए जो भी आपने पढ़ा, ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है, जहाँ पर लैंड है ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है, ये सब, ये सब कॉन्टिनेंट्स है यहाँ पर। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा है सिलिका और एल्यूमिना, इसीलिए इसको सियाल बोलते हैं। और फिर दूसरा ओशनिक क्रस्ट है, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये ओशनिक क्रस्ट है, यहाँ, यहाँ से ये ओशन है, पानी है, पानी यहाँ पर, उसके अंदर की जो ज़मीन है वो कहलाती है ओशनिक क्रस्ट। ये केवल फाइव मीटर, अ, किलोमीटर थिक है। इस फाइव किलोमीटर में ये दो चीज़ों से बनी है, एक है सिलिका और दूसरा है मैग्नीशियम, इसीलिए सीमा बोलते हैं। ये दोनों चीज़ें आप इसको देख के याद रखिए। अब जो क्रस्ट के नीचे है वो है मेंटल। ये कितनी डेप्थ तक है? ये 2900 किलोमीटर तक, यानी कि 35 किलोमीटर तक तो कॉन्टिनेंट्स पे आपका क्रस्ट हो गया। उसके बाद 2900 किलोमीटर तक आता है मेंटल, बिलो द क्रस्ट, ये क्रस्ट के नीचे होता है। इस मैप को बार-बार देखिए, यहाँ पर जो ये एरो बना हुआ है यहाँ तक, ये, ये वाला जो बना हुआ है ये मेंटल है। Okay, the inner most layer is the core with a radius of about 3500 kilometre. जो सबसे अंदर का हिस्सा है वो कहलाता है, वो 3500 किलोमीटर तक है और इसे कहते हैं कोर, जो सबसे अंदर का हिस्सा हुआ है। ये दो चीज़ों से बनता है, निकल और आयरन, इसीलिए इसे नाइफ बोलते हैं। अब इसमें एफ क्यों लगा आयरन के बजाय? क्योंकि आयरन के लिए जो वर्ड यूज़ होता है वो होता है फेरस, तो फेरस का एफ ई लिया है। और जो अन-, अंदर का ये पार्ट है, यहाँ बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, बहुत गर्म है और बहुत ज़्यादा प्रेशर है। अब ये आपको समझ में आ जाएगा इसको देख के। जो ये वाला पार्ट है, ये, ये ऐसे अगर पूरा करूँ तो ऐसे बनेगा, ये, ये है कोर, ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है। इसमें दो पार्ट हैं एक तरीके में। जो ये ऊपर वाला बाहरी जो पार्ट है इसे कहते हैं आउटर कोर, ये आउटर कोर कहलाएगा। और जो बिल्कुल अंदर डेप्थ में जा रहा है यहाँ पर, यहाँ पर ये इनर कोर कहलाएगा। I think ये बात आपको समझ में आ गई। जो ऊपर का हिस्सा है वो क्रस्ट हो गया, जो येलो पार्ट देख रहे हैं ये मेंटल हो गया, जो रेड पार्ट देख रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा हॉट होता है ये कहलाता है कोर। इसमें आउटर कोर जो बाहरी हिस्सा है, जो बिल्कुल अंदर का हिस्सा है सेंटर, वो कहलाता है इनर कोर। अब हम रॉक्स और मिनरल्स के बारे में पढ़ेंगे। The earth crust is made up of various types of rocks. Crust पर बहुत सारे तरीके की रॉक्स होती हैं। अब रॉक्स होती क्या है? <clears throat> धरती पर आप देख रहे हैं बहुत सारे मिनरल्स हैं। अभी आपने पढ़ा सिलिका है, एल्यूमिनियम है। तो जो मिनरल होते हैं जब वो एक जगह बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं तो वो कहलाता है रॉक। रॉक अलग-अलग कलर की होती हैं, अलग-अलग साइज़ की होती है, टेक्सचर कुछ चिकनी होती हैं, कुछ खुरदरी होती है, कुछ दानेदार होती हैं, तो वो कहलाता है टेक्सचर। अब ये तीन हैं मेन, इनको याद रखिए, इग्नियस रॉक्स, सेडिमेंट्री रॉक्स और मेटामॉर्फिक रॉक्स। अब ये बनती कैसे हैं? जब मोल्टन मैग्मा यानी कि लावा जब कूल हो जाता है, आप जानते हो वोल्केनो होते हैं और वोल्केनो में से अंदर से मैग्मा, उसी को लावा कहते हैं, बाहर निकलता है। तो वो बाहर आने के बाद कूल हो जाता है और कूल होने के बाद वो सॉलिड बन जाता है। फिर तो जो इस प्रकार से रॉक्स बनती हैं मैग्मा से, वो कहलाती हैं igneous rocks. They are called primary rocks. और ये भी दो प्रकार की होती हैं, एक इंट्रूसिव रॉक्स और एक एक्सट्रूसिव रॉक्स। इंट्रो का मतलब होता है अंदर का इनर और एक्सट्रूसिव का मतलब बाहरी होता है। तो जब बाहर मैग्मा कूल डाउन जो बाहर निकला और वो कूल डाउन हो गया तो वो कहलाएगा इंट्रूसिव रॉक्स और ex sorry extrusive rocks, ex extrusive igneous rocks. और कभी-कभी क्या होता है कि पूरा मैग्मा बाहर ही नहीं निकल पाता है, वो अंदर ही कूल डाउन हो जाता है। तो जो अंदर धीरे-धीरे कूल डाउन होता है वो कहलाता है इंट्रूस इग्नियस रॉक्स, यानी कि अंदर जो बनी है रॉक। और जब ये धीरे-धीरे कूल होता है तो वो उससे ही ग्रेनाइट बनता है। ग्रेनाइट जानते हैं कितना अच्छा स्टोन होता है, ये भी रॉक से ही निकलता है। जो ग्राइंडिंग स्टोन्स होते हैं यानी कि जो चक्की में यूज़ होते हैं स्पाइसेस को पीसने के लिए, वो, और वो भी इसी के बने होते हैं। और जो ग्रेन्स होते हैं वो भी ग्रेनाइट के बने हुए होते हैं, जो मोजाइक यानी कि फर्श डालने में यूज़ होते हैं। अब जो रॉक्स होती हैं वो लुढ़कती हैं, टूटती हैं, एक दूसरे को हिट करती हैं और ऐसा करने में बहुत सारी टूट जाती है, छोटे-छोटे पार्टिकल्स बन जाते हैं उनके। तो जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं उन्हें सेडिमेंट्स कहते हैं। और यही सेडिमेंट्स यानी कि छोटे-छोटे पीसेस हवा के द्वारा, वाटर के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह जाके वो डिपॉजिट हो जाते हैं, जम जाते हैं।
और जब ये बहुत समय तक एक ही जगह पड़े रहते हैं तो भिज जाते हैं, हार्ड बन जाते हैं और रॉक की शेप ले लेते हैं। इन्हीं को कहते हैं सेडिमेंट्री रॉक्स। जो सैंड स्टोन है वो सैंड के ग्रेन से बनता है। सैंड स्टोन एक प्रकार का सेडिमेंट्री रॉक्स होता है और इन रॉक्स में बहुत सारे फॉसिल्स होते हैं, जिन प्लांट्स के, एनिमल्स के और दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी होते हैं जो इसमें कभी पहले रहते होंगे। अब क्या होता है कि जो इग्नियस रॉक्स हैं, इग्नियस रॉक कैसे बनी थी? मैग्मा से बनी थी। वोल्केनो को जो लावा निकलता है, दो प्रकार की होती हैं, इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव। जो बाहर मैग्मा निकलता है ठंडा हो जाता है उससे बनती है एक्सट्रूसिव, और जो अंदर ही जम जाता है बाहर निकल नहीं पाता पूरा, उससे बन जाती हैं इंट्रूसिव। तो अब जो और सेडिमेंट्री जो रॉक्स होती हैं उनके छोटे छोटे पीसेस होते हैं जो एक जगह जाके जम जाते हैं, बाद में वो कंप्रेस होते हैं और हार्ड हो जाते हैं, तो उससे बनती है सेडिमेंट्री रॉक्स। फिर एक और चेंज होता है कि जो रॉक्स होती हैं हीट की वजह से और प्रेशर की वजह से ये बदलने लगती हैं। तो जब ये बदलती हैं तो बनती हैं मेटामॉर्फिक रॉक, जैसे यहाँ दिखाया है। क्ले चेंजेस इनटू स्लेट, जैसे जो क्ले मिट्टी होती है वो जब ज़्यादा उस पर प्रेशर पड़ता है, बहुत गर्मी होती है, वो स्लेट बन जाती है। और लाइम स्टोन का बन जाता है मार्बल। है ना कितनी अमेजिंग बातें। Rocks are very useful to us. Rocks हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होती हैं। जो हार्ड रॉक्स होती हैं उनको रोड बनाने के लिए, हाउस बनाने के लिए, बिल्डिंग बनाने के लिए यूज़ किया जाता है। और स्टोन को तो बहुत सारे गेम में भी यूज़ करते हैं। एक गेम होता है सेवन स्टोन्स, पिट्ठू जिसे बोलते हैं। एक होता है हॉप स्कॉच, जिसे सतपू या किट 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 बोलते हैं। एक फाइव स्टोन्स का गेम होता है गिट्टी जिसे बोलते हैं। और भी बहुत सारे गेम्स आपके एरिया में हो सकते हैं। जो रेड फोर्ट है वो रेड सैंडस्टोन का बना हुआ है। जो ताजमहल है ये वाइट मार्बल का बना हुआ है। You will be surprise to know one type of rock changes to another, कि कुछ अलग ऐसी सर्टेन कंडीशंस होती हैं जिसमें से कि ये एक तरह की रॉक दूसरे वाले में बदल जाती है। तो इसी बदलने की, यानी कि बदलने का मतलब ट्रांसफॉर्मेशन, जो रॉक का ट्रांसफॉर्मेशन है उसी को रॉक साइकिल कहते हैं। यहाँ पहले मैं इसको पढ़ के बताती हूँ, फिर आपको पिक्चर से समझाती हूँ, ध्यान से समझिए आप। जब मोल्टन रॉक मैग्मा, या मोल्टन का मतलब क्या होता है, पिघला हुआ मैग्मा जो वोल्केनो में से निकलता है वो कूल होता है, तो उससे इग्नियस रॉक्स बनती हैं, आपने अभी देखा। और ये इग्नियस रॉक्स टूट जाती हैं छोटे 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 पार्टिकल्स में, जिसके सेडिमेंट्स बनते हैं और सेडिमेंट से बनती है सेडिमेंट्री रॉक्स।
और जब इग्नियस रॉक्स और सेडिमेंट्री रॉक्स पे ज़्यादा हीट पड़ती है, ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, तो वो चेंज हो जाती है मेटामॉर्फिक रॉक्स में। अब पिक्चर से देखते हैं, यहाँ से ये मैग्मा निकला। अब जब मैग्मा कूल डाउन हो जाएगा तो इग्नियस रॉक हो गई। अब इग्नियस रॉक में से छोटे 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 सेडिमेंट्स बने, ये सेडिमेंट्स बन गए, छोटे छोटे पीसेस बन गए, तो इससे बहुत सारे जब एक जगह इकट्ठे हो गए तो सेडिमेंट्री रॉक्स हो गई। अब सेडिमेंट्री रॉक के ऊपर जब बहुत प्रेशर पड़ा या बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई तो ये बन गई मेटामॉर्फिक रॉक्स। आई थिंक समझ में आ गया आपको। इससे ये बना, इससे ये बना, इससे ये बना, फिर इससे ये बना। Is it clear? चलिए अब आगे देखते हैं। और जो मेटामॉर्फिक रॉक्स होती हैं, जो अभी भी बहुत ही ज़्यादा हीट में होती हैं, प्रेशर में होती हैं, वो फिर दोबारा से मेल्ट डाउन होती हैं, उनका फिर मैग्मा बन जाता है, यहाँ से फिर ये इस वाली फॉर्म में आ जाती है, तो ये कहलाती है साइकिल। तो फिर दोबारा से ये मोल्टन कूल डाउन होता है, फिर दोबारा इग्नियस रॉक्स बनती हैं, फिर सेडिमेंट्स बनते हैं उससे, फिर सेडिमेंट्री रॉक होती है, और फिर प्रेशर में हीट में मेटामॉर्फिक रॉक बन जाती है। रॉक्स डिफरेंट मिनरल्स की बनी हुई होती हैं। मिनरल्स एक्चुअली बनते ही रहते हैं, सबस्टेंसेस होते हैं जो अपने आप बनते हैं, उन्हें कोई बनाता नहीं है, और उनमें अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ होती हैं, अलग-अलग उनके केमिकल कंपोजिशंस होते हैं। और मिनरल्स बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इनमें से कुछ को हम फ्यूल के रूप में यूज़ करते हैं, जैसे कोल, कोयला, नेचुरल गैस, पेट्रोलियम। और इन इंडस्ट्रीज़ में भी यूज़ किया जाता है मिनरल्स को, जैसे कि iron, aluminium, gold, uranium, medicine में भी यूज़ होते हैं, फर्टिलाइज़र के रूप में भी यूज़ होते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि धरती पर जो भी कुछ है वो हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। आई होप कि ये इंटरेस्टिंग सा चैप्टर आपने ज़रूर अच्छे से समझ लिया होगा, और इसके जो क्वेश्चन आंसर्स हैं उनके लिए आप थोड़ा सा वेट करिए। अगर आप नए हैं चैनल पर तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, मेरी सारी अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। Thank you.